तो अब इन सभी लोगों के ऑपरेशन जो होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। तो पहले हम देखते हैं कि कितने तरीके के लोग आपकी कंपनी में होते हैं, जैसे अभी हमने बात की। तो जिन लोगों ने बोला ना मेरे पुराने लोग हैं लेकिन कुछ करते नहीं है, वो ये कैटेगरीज के अंदर आते हैं। जिनके पास स्किल तो है, आता सब कुछ है, लेकिन क्या नहीं है, करना कुछ नहीं है, ऐसे एक माइंडसेट वाले लोग। दूसरी कैटेगरीज के अंदर कैसे लोग हो गए, जिनको स्किल कुछ नहीं पता है, मतलब आता कुछ नहीं है लेकिन विलिंग उनकी ज्यादा है, ये नए लोग होते हैं। जब आपकी कंपनी में ज्वाइंट होते हैं उनको करना बहुत कुछ है लेकिन आता कुछ नहीं है। फिर कुछ ऐसे लोग होते हैं आपकी टीम में जिनको आता भी है, करते भी है और बेहतर ढंग से करते हैं, लेकिन ऐसे लोगों को ग्रो कैसे करना है वो हमें पता नहीं होता है, तो हम वहां पर उनका ग्रोथ जो है वो अटका देते हैं। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनके पास कोई स्किल नहीं है, कोई विल नहीं है, कुछ करते नहीं है, कुछ करने देते नहीं है, और कोई करेगा तो उसको रोक देते हैं पीछे से। हमें लगता है ये हमारी टीम का सबसे बेस्ट बंदा है, इसको लीडर बनाओ, और वही बंदा होता है जिसकी स्किल विल खत्म हो गई होती। तो अब हमें करना क्या है, अब हमें इन लोगों का इलाज करना है। तो सबसे पहली कैटेगरीज जो आएगी, स्किल है विल नहीं है, इन लोगों के साथ हमें करना क्या है, तो इन लोगों को करना है मोटिवेट। अब मोटिवेट करने का मतलब ये नहीं कि उसको हम एक्साइटेड करें, मोटिवेट करने का मतलब ये है हम जाने उसका काम करने का मोटिव क्या है। कोई बंदा पैसे के लिए काम करता है, कोई बंदा नाम के लिए काम करता है, कोई बंदा अपनी प्रतिष्ठा के लिए काम करता है, तो सबकी डेफिनेशन सक्सेस की अलग होती है। तो हमें ये जानना है कि ये कैटेगरीज में आने वाले लोगों का काम करने का मोटिव क्या है, उसके ड्रीम क्या है, उसके गोल क्या है, ये जाने। सेकंड कैटेगरीज के अंदर आने वाले लोग जिनको स्किल नहीं है लेकिन विल है, तो स्किल हमें देना है, मतलब इन लोगों को आपको करना पड़ेगा ट्रेन। तो आने वाले तीन महीने, आने वाले छह महीने आप उनके साथ टाइम बिताइए, उनको तैयार कीजिए, उनको परफॉर्मेंस दीजिए और उनके साथ रहकर उनको सारी चीजें सिखाइए, क्योंकि यही पर्सन ऐसे है जो आने वाले टाइम में रिजल्ट प्रोड्यूस करके आपको देंगे। फिर कैटेगरीज आएगी जिनकी स्किल भी है और विल भी है, वही तो ये चुपे रुस्तम है जो आपकी कंपनी में आपको आपके रूटीन से फ्री करने वाले हैं। तो इनको ढूंढना है, इनको बाहर लेकर आना है, इनको आपके सारे काम डेलीगेट करने हैं और आपको उनको अपनी सेकंड लाइन तैयार करनी है। निकालने का मतलब ऐसा नहीं है यहीं से निकलकर सीधा रिजाइन दे देना। निकालने का भी एक तरीका होता है, लेने का जैसे तरीका होता है ऐसे निकालने का भी एक तरीका होता है।
बाद में गुरुकुल का नाम आएगा।
हाँ कि ભાઈ આમના ત્યાં ગયા સાંભળો અને આમને બધાને મકાડી દીધા, ऐसा मत करना। निकालने का एक तरीका होता है और तरीका ये होता है, पहले तो उसको समझाओ उसके बाद उसको ट्रेन करो कि चलो वो सुधर जाए, और तीन बार मौका देना होता है। कितनी बार? तीन बार। तीन बार। तीन बार मौका देने के बाद भी अगर बंदा सुधरने के लिए तैयार नहीं है, फिर उसको रिजाइन करो। और उसको रिजाइन करने से पहले किसी और बंदे को पहले रिक्रूट कर लो, जिससे उस पोजीशन के ऊपर वो चीज खाली ना रह जाए। क्योंकि सेकंड लाइन तैयार नहीं होगी, रिक्रूट नहीं होगा, तो वो पूरे काम का बर्डन आएगा फिर से आपके ऊपर। वैसा नहीं करना है। क्लियर? फिर ये कैटेगरीज के अंदर आने वाला बंदा है, उसके साथ एक एक्टिविटी करनी है, उसको डुप्लीकेट करना है। वो आगे हम देखेंगे ग्यारह स्टेप एक बढ़िया टीम बनाने के, जिसमें एक पार्ट आएगा कि ऐसे लोगों को कैसे तैयार करना है। फिर यहां पर आपको अपनी कंपनी का खुद का टीचिंग का प्रोग्राम तैयार करना पड़ेगा। आपके खुद के ट्रेनिंग प्रोग्राम होने चाहिए आपकी कंपनी के लिए। सेल्स के लिए अलग ट्रेनिंग, सर्विस के लिए अलग ट्रेनिंग, मैन्युफैक्चरिंग के लिए अलग ट्रेनिंग, और हर बंदे को वो ट्रेनिंग मिलनी चाहिए उसके काम को करने के लिए, तब जाकर वो बंदा बेस्ट परफॉर्म कर पाएगा। और उसके बाद आपके पास ये मोटिवेशन का चार्ट होना चाहिए, जिसको आप इंसेंटिव भी बोल सकते हो, जिसको आप उसको अवार्ड रिवॉर्ड भी बोल सकते हो, जो वीकली बेस पे, मंथली बेस पे, सालाना बेस पे, क्वार्टरली बेस पर रहे। और साथ में इसी को मेजर करने का एक सिस्टम होता है जिसको हम कहते हैं पीएमएस, परफॉर्मेंस मेजरमेंट सिस्टम। वो आपके वहां होना चाहिए कि कौन इसका हकदार है और किसको मिलेगा। क्लियर? आगे बात करते हैं। अब बात आती है, बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन था कि सर लोगों को रिक्रूट कैसे किया जाए, लोगों को हम लेकर कैसे आए और लोगों को हायरिंग प्रोसेस के अंदर क्या किया जाएगा। तो अब हम बात करेंगे रिक्रूटमेंट की प्रोसेस, और रिक्रूटमेंट के अंदर देखेंगे कि लोगों को लेकर आने से पहले आपका माइंडसेट ये थेरेपी से क्लियर होना चाहिए। ये थियरी है, ये थियरी बहुत डिटेल में है, इसके ऊपर किताब है, लेकिन इसको मैं बेसिक आपको खाली समझा देता हूं कि कोई भी बंदा या कोई भी शख्स जब आपके साथ जुड़ता है तो पहली उसकी बेसिक रिक्वायरमेंट होती है, और वो क्या होती है हर इंसान की? रोटी, कपड़ा और मकान। तो उसकी बेसिक नीड के लिए वो जुड़ेगा। फिर वो बेसिक नीड पूरी होने के बाद वो क्या सोचेगा? उसकी सेफ्टी हो। तो जहां वो काम कर रहा है वहां पर उसकी सिक्योरिटी हम कैसे दे सकते हैं वो हमें सोचना है। बड़ी कंपनियों में लोग काम क्यों करते हैं? वहां पर पीएफ कट होता है। बड़ी कंपनी में लोग काम क्यों करते हैं? वहां पर उसको एडिशनल बेनिफिट्स मिलते हैं उसकी सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए। हम क्या दे सकते हैं हमें सोचना है। फिर आगे यहां पर क्या आएगा?
उसको एक लव मिलना चाहिए, एक रिस्पॉन्स मिलना चाहिए, एक अच्छी पोजीशन मिलनी चाहिए कि आपके साथ काम करने वाला बंदा जो है उसका खुद का एक अच्छा बॉन्डिंग बन जाना चाहिए उसकी टीम के साथ, उसके लोगों के साथ। तो वो बॉन्ड कैसे बिल्ड करना है वो हमें सोचना है। उसके बाद उसका आ जाता है नेक्स्ट लेवल कि उसको खुद को ये रियलाइज हो जाता है कि मैं एक परफॉर्मर हूं, मैं एक चैंपियन हूं, और वो उसको बनाना ये हमारी जिम्मेदारी है। अगर हमारे साथ वो बंदा जुड़ रहा है तो कि हमारे काम में काम किया हुआ हर बंदा आने वाले पांच साल या आने वाले दस साल में एक बेस्ट परफॉर्मेंस होगा। और जब वो बेस्ट परफॉर्मर बन जाता है फिर आपको उसको क्या कर देना है, ऐसे तैयार कर देना है कि उस पर्सन का माइंडसेट क्लियर होना हो जाना चाहिए कि ये कंपनी के लिए मैं बना हूं और अब ये कंपनी के नाम मेरी पूरी जिंदगी, तेरे नाम मतलब कंपनी के नाम, उस लेवल पर उसको तैयार कर लेना, उस लेवल का उसका माइंडसेट हो जाना चाहिए। देखते हैं कैसे। तो सबसे पहले रिक्रूट करने के लिए आपको ये स्टेप फॉलो करने हैं, जिसमें पहला स्टेप क्या है, आए हुए बंदे का स्किल क्या है और विल क्या है ये जाने। स्किल क्या है और विल क्या है वो जाने। सेकंड आपको क्या करना है, उसको बताना है आपका विजन क्या है, आने वाले पांच साल में आप करने वाले क्या हो, वो उसको बताना है। वो बताने के बाद आपको उसको क्लियर करना है आपको क्या काम करना पड़ेगा और आप मेरा विजन अचीव करवाने में मुझे क्या मदद कर सकते हो। फिर आपको क्लियर करना है कंपनी का फ्यूचर का स्ट्रक्चर कि आज आपने ये पोजीशन पर काम शुरू किया है, भविष्य में आप यहां पर जा सकते हो। फिर क्लियर करना है सैलरी, इंसेंटिव क्या देंगे और कंपनी की पॉलिसी क्या होगी। फिर रिक्रूट करने के बाद उसको ट्रेन करना पड़ेगा रिक्रूटमेंट होने के बाद। और लास्ट में आएगा उसका रिव्यू और रिपोर्टिंग रेगुलर, कि कौन उसका रिव्यू लेगा और कौन उसका रिपोर्टिंग करेगा, वो क्लियर होना चाहिए। तो कभी भी जब आप रिक्रूटमेंट प्रोसेस करना शुरू करते हो, इतनी चीजें आपको बिल्ड कर कर अपना काम करना है। और अपने वहां कैसा होता है, तो एक बार आ जा फिर देख लेंगे, तो आ भी तो जाए एक बार। तो ऐसा नहीं होता है, ऐसे होता है। और आपको खुद को सीखना पड़ेगा इंटरव्यू कैसे लिया जाए। बहुत सारे बिजनेसमैन लोगों को इंटरव्यू लेना नहीं आता है, इसको एक्सेप्ट करो, अगर नहीं आता है तो, आता है तो बढ़िया है। तो ऐसे लोगों को आप अपने साथ रखो जिसकी इसमें एक्सपर्टाइज हो, और वो होते हैं हमारे जैसे कंसल्टेंट, कि वो बहुत सारी कंपनियों में जाते हैं, आपके साथ बैठते हैं, आपके साथ बैठकर इंटरव्यू लेते हैं और आपको गाइड करते हैं कि कैसे इंटरव्यू होता है, प्रोसेस क्लियर है। एक्टिविटीज नंबर अठारह और पेज नंबर रहेगा 54।
ये पूरा प्रोसेस हमने आपको बताया है कि इंटरव्यू अगर आपको लेना है और लोग ढूंढने हैं तो वो कहां से मिल सकते हैं। तो इसको एच डब्ल्यू कर दीजिए होमवर्क। इसके ऊपर आपको वर्कआउट करके आना है कि कहां कहां आप काम कर रहे हो और कहां और आप कर सकते हो नए लोगों को लाने के लिए। ये पूरा प्रोसेस हमने आपको बना कर दिया है।